नमस्ते दोस्तों मेरा नम है उमंग आप देख रहें वो गेमिंग एंड टेक्निकल दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने डिवाइज में फूल स्क्रीन गेस्चर को इनेबल कर सकते हैं दोस्तों हाँ आपने सही सुना आप अपने रेड्मी 4 डिवाइस हो रेड्मी नोट 4 हो या तो फिर रेड्मी वाइवन हो या कोई भी डिवाइस हो रेड्मी सीरीज का या जामी के कोई भी डिवाइस है उसके अंदर आप किस तरीके से इसे इनेबल कर सकते हैं या कोई भी ए बताने वाला हूं दोस्तों एक बहुत ही चीज़ बताता हूं कि इसके अंदर आपको ना तो रूट की जरूरत है और कोई और चीज़ नहीं आपको simply मैं जो step बताता हूं उस तरीके से आपको करना है और आपको एक application की जरूरत होगी application simply 2 MB का ही है बहुत ही तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं कई सारे आपको इसके अंदर फीचर देखने को मिल जाते हैं मैं सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो वीडियो को यारे तक जरूर से देखिए और आपने अभी तक हमारी चैनल को नहीं सब्सक तरीके से करेंगे ताप बेक चले जाएगे अगर आपने क्लोक ओपन की तो आपने दो एपलिकेशन को ओपन की तो आपको अब दूसरी एपलिकेशन में जाना है यानिके सेटिंग्स में ताप इस तरीके से यहां पर होल्डाउन करेंगे ताप जैसे कि देख सकते है कि करेंगे दिए लाजाएन करेंगे यहां से इस तरीके से यूज करेंगे तो यह बैग tent चलाते हैं थी कि इस सेटिंग क्यीत वह अब आपको अपना प्याया थे से फंड जाएगा लिए चल लुटा करने तो इसा आपको इसमें बता देता हूं तो इसके अंदर आप जैसे यहां से स्वाइब करेंगे राइट कॉर्णर से तो जैसे कि यह अब करेंगे आप android से नोटीफीकेशन ओपन हो जाएगा तो इस तरीके से यहां से आप की नोटीफीकेशनों ओको देख सकते ठीक है और यहां से आप Google Assistant को भी इनेबल कर सकते है बहुत ही अच्छी तरीके से इस application को आप कस्टमाईज कर सकते है दोस्तों तो यह application आपको Play Store पे मिल जाएगा बहुत ही अच्छी application है application है Fluid Navigation Gesture इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छी तरीके से इसे कस्टमाईज कर सकते है यहां पर आपको सभी option देखने को मिल जाते है ठीक है तो आप यहां से इसे कस्टमाईज कर सकते है अब बात करते हैं इसके अंदर एक और चीज़ की जिसके अंदर आपको प्रो वर्जन भी देखने को मिल जाता हैं इसके अंदर आपको कई सारे और भी फीचर देखने को मिलेगÁं थीक है यह आपको प्ले स्टोर पे अवेलेबल हो जाएगा अगर आप Redmi का device यूज़ कर रहे है या Xiaomi के कोई भी device तो इसके अंदर आपको MIUI देखने को मिल जाता है तो दोस्तो जब भी आपको clear data करेगे या clear memory आपकी होगी तो यहां से यह application है fluid navigation bar वो निकल जाता है इसलिए इस तरीके से आप इसे lock कर दीजिए तो जब भी आप इसे clear करेगे तो भी यह पूरा work करता रहेगा ठीक है तो बस दोस्तो इस वीडियो में इतना ही था मुझे आपको बताना था कि किस तरीके से आप इस application को use कर सकते है full screen navigation gesture को तो बस दोस्तो मैंने इसको आपको दिखा दिया पूरी तरीके से कि आप इसे किस तरीके से use कर सकते है तो दोस्तो पिलिस हमारी वीडियो को like कर दीजिए share कर दीजिए और आपने अभी तक हमारी चैनल को नहीं subscribe किया है तो subscribe कर दीजिए जाई हींद बंदे मात्रम